नमस्ते प्यारे बच्चों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है ALLEN की physics lab and research centre में। आज फिर से हम एक इंटरेस्टिंग फैक्ट को समझने की कोशिश करते हैं, एक इंपॉर्टेंट कंसेप्ट जो आ, बोले center of mass से रिलेटेड है। सो, यहाँ देखिए आप, मेरे पास ये एक स्पेशल शेप का रेल वाला प्लेटफॉर्म बना हुआ है और इसका स्लोप किस तरफ है वो हम आइडिया लगा सकते हैं। मैं सिलेंड्रिकल ऑब्जेक्ट अगर यहाँ रखता हूँ तो इसका मोशन जो है उधर हो रहा है, जो ये इंडिकेट कर रहा है कि स्लोप उस तरफ है। पर अगर मैं ये स्पेशल शेप वाला ऑब्जेक्ट जो दो कीप को जोड़कर बनाया गया है इसको रखता हूं तो इसका मोशन कुछ और दर्शाता है। तो हमारे दिमाग में सीधे सीधे सवाल उठता है कि जब ढलान उस ओर है तो ये उल्टा कैसे जा रहा है। दुनिया में कई जगह ऐसी सड़कें भी हैं जहां पर गाड़ियां ऐसा लगता है कि पहाड़ पर उल्टा चढ़ रही है। तो इसका एक्सप्लेनेशन क्या है? क्या law of conservation of energy का वायलेशन हो गया है? तो जवाब है नहीं बच्चों, कहीं पर भी दुनिया में आज तक law of conservation of energy का वायलेशन नहीं पाया गया है। यूट्यूब पर जितने भी वीडियो हैं जिसमें दिखाया है कि उन्होंने परपेचुअल मोशन मशीन बना ली है, वो सब फेक है, कहीं ना कहीं एनर्जी का सोर्स छुपा हुआ होता है, यानी फ्री एनर्जी जैसा कुछ कंसेप्ट नहीं होता है। तो अब इसको समझते हैं यहाँ क्या कंसेप्ट काम कर रहा है। तो अगर इस ऑब्जेक्ट को ध्यान से देखें तो इसका जो center of mass है अभी वो इस हाइट पर है, जब इस लोकेशन पर है, और जब ये यहां पहुंचता है तो इसका centre of mass comparatively lower height पर है। तो एक्चुअल में इसने पोटेंशियल एनर्जी लूज की है, इसलिए काइनेटिक एनर्जी गेन की है। तो इसका मतलब ये नीचे से ऊपर नहीं जा रहा था, ये ऊपर से नीचे ही जा रहा है और इसकी एनर्जी डिक्रीज हो रही है। तो center of mass शिफ्ट हुआ है ज्यादा हाइट से कम हाइट पर। तो इसके हिसाब से हम समझ सकते हैं कि ऐसा क्यों हो रहा था। ये स्पेशल शेप की वजह से और इस प्लेटफॉर्म के स्पेशल शेप की वजह से ऐसा हो रहा है, जबकि सिलेंडर में यूनिफॉर्म शेप होने की वजह से वो अपना धर्म निभा रहा है, यानी जा रहा है नीचे की तरफ। पर ये भी जा रहा है नीचे की तरफ, हमें दिखता है कि ऊपर जा रहा है पर वास्तव में जा रहा है नीचे की तरफ। तो आपको समझ में आ गया होगा। Happy learning.